जहें दोस्तों इस सवाल को जरह ध्यान से देखेगा और यह वालो जो सवाल पूछा गया है यह पूछा गया है UPSC प्रिलिम्स 2024 का जो प्रिलिम्स का एक्जाम वह तो उसमें और यह कुर्शन डारेक्ट निकल के आया है M. लक्षमी कांद की बुक से M. लक्षमी कांद की बुक को अगर आफ फॉलो कर रहे हैं तो उसका जो फर्ष्ट पार्ट है फर्ष्ट पार्ट के ही चैप्टर टैन से पूछा गया है जिसमें जो की किस करें बात करता है में बात करता है तो आपको कुर्शन में यह पूछा गया था कि भारत सविधान के अनुसार जो अनुछे 368 है तो संसद निमलिखित में से किनके द्वारा सविधान की किसी उपवंदन में संसोधन कर सकती है यहाँ पर पहला था जैसे परिवर्धन दूसरा था परिवर्ध सी था केवल एक और तीन और ओप्शन दी था एक दो तीन यहीं कुशन हम इंगलिश में में भी देख लेते हैं कि अकॉडिंग टू आर्टिकल 368 या एस पर आर्टिकल 368 ऑफ दी कॉंसिटूशन ऑफ इंडिया दा पार्लेमेंट में एमिट एनी प्रोविजन ऑफ दा कॉं आर्टिकल 368 के आरेमें बात करते हैं एक मैं इंडियन कॉंसिटूशन कि आर्टिकल 368 अब देखिए हमारा जो कॉंसिटूशन है वह क्या है एक लिविंग डॉक्यूमेंट है यह आपने बहुत बार सुनाओगा कि इंडियन कॉंसिटूशन इजा लिविंग डॉक्यूमेंट अब ऐसा क्यों कहा जाता है ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि हम अपने कॉंसिटूशन को क्या है टाइम के को सकते हैं कर सकते हैं रिया है असलिए असलिए भॉठ के अगर हम अपने कॉंसिटूशन की बात करते हैं मने закон जैसे हम डूका इकजांपल देख की बात करते आपको अजिसमें की वैंकि दो10 इसमेंट हम ईजली किया सकता सकत और दूसरा एक्जाम्पल की अगर बात करते हैं तो बात करते हम USA की Constitution के आलिम जो काफी जादा क्या है हाड जिसमें amendment करने की जो प्रोसेस काफी जादा क्या है हाड प्रोसेस है तो इस वज़े से कहा जाता है कि इंडियन Constitution जो है यानि कि जो हमारा समिधान है वो ना ज्यादा कठोर है ना ज्यादा लचीला है हमारा Constitution इसी बेसेस पर क्या है एक लिविंग डॉक्यूमेंट है तो देखिए हमारे Constitution को जो आटिकल 368 है वो किसके आडियम बात करता है amendment process के बारे में बात करता है amendment process तो जिसमें की अगर हम amendment process की बात करते हैं जिसमें चाहिए हमें special majority in parliament special majority in parliament अब इसका मतलब क्या है देखिए अगर हम बात करते हैं अपने parliament के अंदर parliament के अंदर दो house होते हैं एक होता है हमारा राजय सभा और दूसरा होता है हमारा लोग सभा तो हमारे parliament के अंदर जो special majority चाहिए वो दूनों houses में चाहिए होती है यानि कि इसमें दो त्रिहाई से कम वोट नहीं चाहिए not less than two-third not less than two-third मतलब है इसमें जितने मेंबर जो है प्रेजेंट है और जो वोटिंग दे रहे हैं तो उसके क्या है हमें दो त्या ही वाउमद चाहिए होता है constitution में amendment करने के लिए फिर देखिए एक होता है certain amendment require state ratification ratification अब इसका क्या मतलब होता है कुछ amendment ऐसे होते हैं जिसमें हमें क्या है state की भी ratification की ज़रूरत पड़ती है तो अकर हम state ratification की बात करते तो इसमें भी क्या है हमें half यानि की आधे से ज्यादा एटलिस आधे state legislative की हमें क्या चाहिए होती है परमेशन्स चाहिए होती है आधे से ज्यादा एटलिस्ट हाल्फ state की क्या चाहिए होती है legislature की हमें permissions की requirement होती है जब अगर हम बात करते इसको और भी जाद एफेक्टिव जो हमारा federal structures है और distributions of power है state और union के बीच में एक चीज और याद रखेगा इसमें अगर हम बात करते है लिमिटेशन के बारे में लिमिटेशन and judicial review अब एक चीज याद रखेगा जब हम अपने constitution में amendment की बात करते हैं तो amendment लाया जा सकता है और सिर्फ amendment लाने तो दोनों में से किसी भी houses में amendment के regarding में बिल रखा जा सकता है बट इस्टेट लेचलेशर के द्वारा amendment नहीं किया जा सकता है यह कुशन आप हमेसा यह point याद रखेगा कि state legislature के द्वारा constitution में amendment नहीं किया सकता है यह power सिर्फ और सिबाब को किसके पास देखने को मिलेगा पार्लेमेंट के पास देखने को मिलेगा तो देखिए parliament constitution में amendment तो कर सकते हैं लेकिन 1973 में supreme court ने case 1 और भारती case के तहत यह बात कही थी कि parliament constitution के basic structure को change नहीं कर सकती है और supreme court basic structure क्या होगा constitution का वो case to case क्या करेगी amendment to amendment decide करेगी कि क्या यह constitution का basic structure है यह basic structure नहीं है अब देखिए article 368 में और भी चीज़े रखी गई जैसे हम अगर types of amendment की बात करें तो तो उसमें three types के amendment रखे गए three types of amendment अब three types के amendment में क्या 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 रखा गया पहला रखा गया है आपके पास simple majority यानि कि अगर parliament को कोई भी मतलब parliament के अंदर amendment करना parliament के दौरा constitution में amendment करना हो तो पहला वो क्या कर सकते हैं simple majority के दौरा amendment कर सकते हैं example के दौर पर आप देख सकते हैं जो हमारी constitution के अंदर second schedule है second schedule कि स्केडियम बात करता है और जैसे salary allowances करें बात करता है तो उसमें अगर parliament change करना चाहिए तो वो simple majority के दौरा change कर सकती है दूसरा आता है हमारे पास special majority of parliament special majority of parliament अब इसका मतलब क्या है देखिए कुछ province ऐसे हैं जिसमें parliament को अगर constitution में amendment करना चाहती है तो उसके लिए उन्हें क्या करना कि कितने requirement के जरूत होगी तो special majority requirement होती है यानि कि उन्हें दो ती है से जादा बहुमत की जरूत पड़ती है फिर एक तीसरा जो हमारे पास आता है वह आता है special majority and state ratification कुछ amendment ऐसे होते हैं हमारे constitution के अंदर में जो कि जिसमें हमें Parliament के अंदर एक तो special majority भी चाहिए होता है और साथ के साथ at least half state की permissions भी चाहिए होती है तो यह तीन तरीगी की amendment होते हैं जो कि हम अपने constitution के अंदर में सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो के रिगाडिक आपको कोई भी सजेशन देने कमेंट बॉक्स आपने आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं ठैक्स फूर वाचिंग प्रेंट टेक केर जैहिंद